नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने Ruchi Dharman Pathshala में। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। अच्छा, आपने कभी सुना है या सुना ही होगा वैसे तो अपने आसपास में कि पैसा सब कुछ नहीं होता, पैसे के पीछे भागते मत रहो या पैसा खुशियाँ नहीं देता। वास्तव में यह आंशिक सत्य है। अगर जिस दिन आपके पास पैसा ना हो तो आप देखिएगा आपका कॉन्फिडेंस लेवल कैसा रहता है, और जब आपकी जेब भरी होती है तो बड़ी-बड़ी बातें होती है। वो गाना भी बड़ा बना है ना, बड़ा प्यारा, कि पैसा है तो बड़ी-बड़ी बातें। लेकिन ये पैसा कमाया कैसे जाए, है ना? अगर आप इथिकल वे में पैसा कमाना चाह रहे हैं तो आप देखते हो कि आप प्राइवेट जॉब करते हो, लेकिन प्राइवेट जॉब में डाउनफॉल आ रहा है, मेहनत ज़्यादा लग रही है, और फिर आप उसके बाद देखते हो कि कोविड ने आपको इतनी सारी सीख दे ही दिया। लेकिन फिर हम ये सोचते हैं कि यार एक गवर्नमेंट जॉब होती, गवर्नमेंट जॉब में होता क्या है, सबसे अच्छी बात कि एक फिक्स सैलरी होती है, हर मंथ पाँच तारीख से दस तारीख के बीच में या पाँच तारीख के पहले ही आजकल गवर्नमेंट देने लगी है कि इतना जो है आपके खाते में आ जाएगा। प्लस उसके साथ में अगर आपकी जॉब अच्छी है तो आपका पेट्रोल जो कि इतना महंगा होता है, डीजल इतना महंगा है, ठीक है, रहने का, फिर यात्रा भत्ता, फिर उसको आपके बाद रुकने की बहुत सारी सुविधाएं सरकार के द्वारा दी जाती है दी जाती है। और एकमात्र ऐसी जॉब है अगर आप सिविल सर्विसेज में जाते हो जो एक साथ, प्राइवेट जॉब में पैसा बहुत है, याद रखिएगा बहुत पैसा है, जितना पैसा आप गवर्नमेंट में नहीं कमा सकते उतना प्राइवेट में, लेकिन एक साथ ये एकमात्र ऐसी जॉब होती है सिविल सर्विसेज की या सरकारी जॉब जो बड़ी पद की होती है, जो पद, प्रतिष्ठा, पैसा और सम्मान एक साथ देती है। एक साथ इतना अच्छा कॉम्बिनेशन भारत देश में तो सरकारी जॉब और उसमें भी सिविल सर्विसेज के अलावा किसी में नहीं है, और इसीलिए हम तैयारी करने में लगे हुए हैं। लेकिन कई बार असफल हो जाते हैं और आपके द्वारा कई बार पूछा गया प्रश्न है कि मैडम क्या लूसेंट को पढ़कर, ये इंग्लिश मीडियम की लूसेंट है, ये हिंदी मीडियम की लूसेंट है, कि क्या लूसेंट को पढ़कर मैं डिप्टी कलेक्टर, डीएसपी या सरकारी जॉब पा सकता हूँ? पढ़े कैसे, क्या पढ़ना चाहिए? तो आज पूरी बात हम विस्तृत रूप से करेंगे कि लूसेंट को हम पढ़े कैसे या पढ़ना भी चाहिए कि नहीं, कि ऐसा तो नहीं कि बिल्कुल बकवास है और आप अपनी एनर्जी गलत डायरेक्शन में लगा लगा रहे हैं। तो चलिए जानते हैं लूसेंट की पूरी सच्चाई। मुद्दा ये उठता है कि मैडम सबसे पहले बताओ तो सही कि लूसेंट है क्या। तो जैसे कि आपने अभी पिक्चर में देखा, यहाँ पर एक बार फिर से इमेज में आपको दिखा देती हूँ कि हिंदी मीडियम की जो लूसेंट है, जो नई लूसेंट है अभी जो 2024 में है लेकिन 2023 की है, ठीक है, 2023-24 या जब भी आते हैं देखते हैं आप, हर साल नई लूसेंट आती है। हिंदी मीडियम की लूसेंट जो है ऐसी ब्लू कलर की दिखती है और अंग्रेजी माध्यम की जो लूसेंट है वो ऐसी येलो से कलर की दिखती है, ठीक है, ऐसा फ्रंट पेज है। और ये लूसेंट एक जो है सामान्य अध्ययन की बुक है।
है ना, सामान्य अध्ययन का बोलना चाहिए, एक बुकलेट है जो मार्केट में बहुत ज्यादा प्रचलन में है और इस लूसेंट में अगर आप देखें तो इतने टॉपिक्स हैं जो बटे हुए हैं। क्या क्या, जैसे अगर आप देखें तो हिस्ट्री जो है आपकी, हिस्ट्री में 33 टॉपिक है जिसमें अगर आप देखेंगे तो मिडाइवल और एंशियंट को कवर किया गया। आधुनिक हिस्ट्री में मिलाकर 60 टॉपिक हैं और विश्व इतिहास यहाँ पर और भी 15 टॉपिक के साथ में शामिल किया गया है। कहने का मतलब सबसे पहले बड़ा पोर्शन हिस्ट्री जो लूसेंट में आपको जीएस के रूप में प्रथम प्रारंभिक तौर पर दिखेगा। दूसरा है भूगोल, तीसरा पोर्शन पर्यावरण और पारिस्थितिकी जो अभी लूसेंट में नया जोड़ा गया, पहले ये नहीं हुआ करता था। भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय संविधान और उसके बाद में कला संस्कृति जो पहले नहीं हुआ करता था अभी जोड़ दिया गया है और बहुत सारी चीजें ऐड कर दी गई है। भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान के साथ साथ विज्ञान और प्रौद्योगिकी को शामिल करते हुए कंप्यूटर के महत्वपूर्ण पृष्ठ विज्ञान के रूप में जोड़े गए। इसके अलावा खेलकूद और जो लूसेंट का रामबाण पोर्शन होता है जो ये बोलते हैं वो है क्या, लूसेंट विविध। इतने पोर्शन में आपका जो जनरल स्टडीज है, जनरल नॉलेज भी जो आप बोल सकते हो, वो बटा हुआ है यहाँ पर लूसेंट की बुकलेट। तो इस तरीके से ये एक सामान्य अध्ययन का बोला जाता है, गीता है या बुक है, लेकिन वास्तव में क्या इसको गीता की संज्ञा देना सही है? चलिए जानते हैं फिर और आगे इसके बारे में। अगर मैं इसके बारे में बात करूं कि हमारी जो लूसेंट है, वैसे तो आपने बता दिया कि क्या है मैडम, सामान्य अध्ययन की बुक है या सामान्य अध्ययन की किताब है जिसमें पूरा जीएस एक साथ दिया। लेकिन प्रश्न ये उठता है कि ये जीएस इतनी सी बुक दिख रही है, लगभग आपकी 500 पेज के अराउंड अब पेज हो गए हैं इसके, तो हमको पढ़ना चाहिए क्या? और इतनी सी बुक क्या हमारे एग्जाम में साथ देगी? और हम इतने से को पढ़कर इतनी आसान तरीके से, ठीक है, क्या सरकारी जॉब पालेंगे? तो प्रश्न ये उठता है कि लूसेंट पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए? तो सबसे पहले मैं बोलूंगी लूसेंट बिल्कुल नहीं पढ़ना चाहिए। बिल्कुल सही सुना, लूसेंट पढ़ना ही नहीं, बिल्कुल नहीं पढ़ना चाहिए। लेकिन कब? जब आप तैयारी के प्रारंभिक दौर में हो। जी हाँ, आप क्या करते हो देखिएगा, जब आप बिल्कुल प्रारंभिक दौर पर तैयारी कर रहे हो और जो बड़े एग्जाम की तैयारी है जिसमें मेंस जैसी परीक्षाएं होती हैं, है ना, वन डे एग्जाम है फिर तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन आपने देखा होगा कई सारी सरकारी, और जिसकी मैं बात कर रही हूँ उच्च पदों के लिए, उसमें अगर तीन स्टेज हो रही है, प्री, मेंस और इंटरव्यू जैसे एग्जाम इसमें कंडक्ट करवाए जाते हैं, तो वहां पर फैक्ट से काम नहीं बनता है, आपको पूरा डिटेल पढ़ना होता है। और ऐसी कंडीशन में आप अपनी तैयारी के इनिशियली या प्रारंभिक दौर में ही लूसेंट पढ़ना चालू कर देते हैं और सिर्फ लूसेंट पढ़ते हैं, तो फिर आपका मेंस एग्जाम रुकता है।
हर बार रुकते चला जाता है और प्रीलिम्स हर बार क्लियर होते चला जाता है। इसीलिए प्रारंभिक दौर अवस्था के दौरान आप लूसेंट ना पढ़ें। बस समझ में ही तो मैडम कब पढ़ें, कैसा क्या पढ़ें, तो मैं बोलूंगी लूसेंट नहीं पढ़ना चाहिए, लेकिन प्रारंभिक अवस्था में हो तब। तो कब पढ़ें, किस टाइम पे पढ़ें या कैसे पढ़ें, लेकिन मैं आपको बता दूं, अब मैंने बोल तो दिया नहीं पढ़ना चाहिए, लेकिन इसके लिए हम एक डायलॉग मारते हैं कि लूसेंट वो महबूबा है जिसके साथ आप रह भी नहीं सकते और जिसके बिना आपसे रहा भी नहीं जाता। जी हाँ, और इसको अगर मैं अपनी एग्जाम की भाषा में बोलूं तो आप केवल लूसेंट पढ़कर सरकारी अधिकारी बन जाओगे, ये बिल्कुल सही नहीं है। और केवल अगर ये चाह रहे हो कि लूसेंट के बिना बन जाएंगे तो ये भी गलत बात होगी। हाँ जी, बिल्कुल सही लिखा, केवल लूसेंट पढ़ के भी आप नहीं एग्जाम क्वालिफाई कर सकते और लूसेंट के बिना भी एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर सकते। अब ये क्यों बोल रही हूँ, अब देखते हैं और कैसे पढ़ना चाहिए। सबसे पहले मैंने बोला कि यदि आप पढ़ना जरूरी है लेकिन इसको पढ़े कैसे, ठीक है। यदि आप तैयारी की प्रारंभिक अवस्था में है, सपोज करिए अभी आपने पढ़ना ही, या आप ग्रेजुएशन में हैं, या आपने सरकारी जॉब की तैयारी करना चालू ही करी है और एक साल या डेढ़ साल या तीन साल, है ना, अगर आप, अ, अ, बोलना चाहिए ग्रेजुएशन के बाद तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास एक साल का टाइम है। अगर आप पहले से ग्रेजुएशन के साथ तैयारी कर रहे हैं तो दो साल या तीन साल का समय होता है। और ऐसी कंडीशन में आप लूसेंट लेकर तो आ जाएं, खरीद कर रख लें, खरीद लें, और इसके साथ साथ एनसीईआरटी अगर आप पढ़ते हो तो इससे बेटर कुछ नहीं, आरटी ये लेकर आ गए आप। और इसके पहले, इसके भी पहले आपको ये तो पता होना चाहिए कि आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। तो उसका प्रारंभिक, जब भी आप तैयारी प्रारंभ कर रहे हो तो सबसे पहले सिलेबस लेकर आओ, हिंदी मीडियम के हो हिंदी मीडियम का, इंग्लिश मीडियम के हो इंग्लिश मीडियम का, और लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर लेकर आओ। मैं कोई भी एग्जाम हो दुनिया का, चाहे इंडिया का हो या इंडिया से बाहर का हो, मैं यही बोलती हूँ कि इसका सिलेबस मतलब पूछने वाला क्या है, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होंगे उसमें, कौन-कौन से टॉपिक होंगे, और पहले कैसे वो एग्जाम ले चुका है, जिसमें व्यक्ति कल-, पास हुआ है या कलेक्टर डिप्टी कलेक्टर बना है, किस प्रक्रिया से बना है, ये आपको बताएगा कौन, लास्ट ईयर के क्वेश्चन पे। इसीलिए ये दोनों होना जरूरी है। फिर उसके बाद आप लूसेंट खरीद कर रख तो लें, लेकिन अब आपको पढ़ना कैसे है। सपोज करो अगर आपने कोई क्लास ज्वाइन करी है या नहीं करी, आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो एनसीईआरटी से ही सेल्फ स्टडी करोगे। आपने सपोज करो एंशिएंट हिस्ट्री का जो टॉपिक है वो उठाया एनसी, अ, एनसीईआरटी से, या सपोज करो उदाहरण के लिए आपने हड़प्पा की पूरी कहानी या तो अपने क्लास प्रोग्राम में टीचर से सुनी या तो आपने एनसीईआरटी से खुद स्वयं को सुनाई और कॉन्सेप्ट क्लियर कर। लेकिन अभी ये कहानी है और हिस्ट्री या कोई भी सब्जेक्ट जब आप कहानी और पूरे डिटेल से सुनते हो तो कॉन्सेप्ट बनते जाते हैं, याद रखिए।
अब वो टॉपिक आपने डिटेल पढ़ा और उसी टॉपिक को अब आप उठा लीजिए काय से, लूसेंट से। तो आपको पूरी कहानी पता है, आपने लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर को देखा हुआ है कि ऐसे प्रश्न आ रहे हैं, ठीक है। हड़प्पा से कैसा प्रश्न आया, अब आपने यहाँ पर पढ़ा उसी बात को लूसेंट के तौर पर उसको लूसेंट से पढ़ा। और तीसरी बार अभी पढ़ने का तरीका एक बार और बताऊंगी, लूसेंट की ही आती है एक लूसेंट ऑब्जेक्टिव। जब आप एग्जाम के पास में हैं तो लूसेंट ऑब्जेक्टिव लगाना है, लेकिन इसको कैसे लगाना है वो मैं बताऊंगी। ये रिवीजन में लगाएंगे जब हम केवल कॉन्सेप्ट पूरे क्लियर करने के बाद में Lucent objective, Lucent objective, Lucent objective खेलेंगे। बात समझ में आई? लेकिन पहले अगर आप तैयारी की प्रारंभिक अवस्था में हैं तो आप वही अपनी ट्रेडिशनल मेथड अपनाइए। तैयारी का कोई शॉर्टकट नहीं होता है कि 50 पेज पढ़ लिए और डिप्टी कलेक्टर बन गए, डीएसपी बन गए। ये कहना आसान होता है, टॉपर भी आपको बोलेगा मैंने लूसेंट पढ़ा है, लेकिन टॉपर के कॉन्सेप्ट पहले क्लियर होते हैं डिटेल रूप में, रिवीजन के तौर पे वो लूसेंट पढ़ता है। तो जो तैयारी की प्रारंभिक अवस्था में है वो लूसेंट एक का एक ना पढ़े, ठीक है, वो अपने पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करते जाए और कॉन्सेप्ट क्लियर करने के बाद में पूरे इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ लूसेंट से पढ़ते जाए, क्योंकि लूसेंट में कहानियां नहीं दी गई हैं और फैक्ट फैक्ट याद करते करते आपका दिमाग क्या हो जाता है, गर्म, और आप फैक्ट भूल जाते हो। लेकिन आपने डिस्क्रिप्शन पढ़ा हुआ है और आप फैक्ट पढ़ रहे हो तो आप फैक्ट नहीं भूलो और उसके बाद आप एमसीक्यू लगा रहे हो। दूसरी बात यह होती है कि लूसेंट जो है वो कोई ऑथेंटिक बुक नहीं है, लूसेंट कोई भी मान्यता प्राप्त बुक नहीं है। यदि आपने प्रारंभिक तौर पर केवल लूसेंट पढ़ा है और लूसेंट के फैक्ट याद कर लिया और एग्जाम में वो प्रश्न आएगा और आ गया और आपने टिक कर लिया है ना, और खुदा ना खास्ता वो गलत निकल गया, तो लूसेंट ले जाकर तुम हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट कहीं पर भी चले जाओ, क्लेम नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये मान्यता प्राप्त बुक है ही नहीं। हाँ बिल्कुल सही सुना। उदाहरण बताऊं क्या? चलो बताती हूँ। हमारे एमपीपीएससी में एक एग्जाम्पल मतलब एक क्वेश्चन आया था, करो या मरो का नारा किसने दिया है? लूसेंट में अभी भी उठाकर देखो महात्मा गांधी लिखा है, अब अपडेट कर दिया है तो पता नहीं मुझे। बच्चे महात्मा गांधी लिखकर आ गए और हमारी एमपीपीएससी ने माना, क्योंकि ऑप्शन में यूसुफ मेहर अली खा था और उसको सही माना। बच्चे ने बोला मैम लूसेंट में तो लिखा है, मैंने पहले ही बोला था भैया डिटेल पढ़ो, और डिटेल जब आप बुक को पूरा पढ़ते हो हिस्ट्री में तो पूरी कहानी के साथ लिखा है कि कैसे यूसुफ मेहर अली ने बोला और कैसे महात्मा गांधी जी ने किस आंदोलन में इसको बोला था, देने वाला कौन था, बोलने वाला कौन था, या इसको फेमस करने वाला कौन था। ये पूरे कॉन्सेप्ट आपके बेसिक से क्लियर होते हैं। रिसेंटली पूछा गया प्रश्न जो था तैमूर लंग और नादिर शाह के आक्रमण से रिलेटेड, यहां पर दिया है। कई एग्जाम में इवन लूसेंट का फैक्ट भी सही माना है, लेकिन हमारे आयोग ने कुछ और मान लिया।
किस बिहाफ में माना? जो आयोग की बुकलेट चलती है। तो आप क्लेम करने जाऊं, मैडम एक नंबर से प्रीलिम्स रुक गया, काश महात्मा गांधी का करो या मरो वाला सही हो जाता और कर देता, नहीं हुआ क्योंकि क्लेम नहीं किया जा सकता। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि कौन सा ऑथेंटिक सोर्स कौन से एग्जाम के लिए होता है। वैसे तो सरकार की वेबसाइट ही सबसे ऑथेंटिक है, बात समझ में आई? लेकिन अब इसको पढ़ना कैसे है, क्या कैसे, वो मैं बताऊंगी। तो मैंने उदाहरण के साथ बताया कि लूसेंट क्यों प्रारंभिक तौर पे नहीं पढ़ना चाहिए। अब अगर देखो आपने यहाँ पर पूरी डिटेल पढ़ी है और जब आप महात्मा गांधी पढ़ते पढ़ते जाते हो और देखते हो करो या मरो आते हो, तो आपको वो चीज पॉइंट आउट होगी कि यार डिटेल मैंने ऐसा पढ़ा था। तो जो व्यक्ति प्रारंभिक तौर पर तैयारी कर रहा है उसके पढ़ने के लिए तो समय भी जाता है, तो मैं बोलूंगी पूरा अपना नींव मजबूत करते चलो, है ना। कई बारी मास्टर जब आपको क्लास में पढ़ाता है, चूंकि ह्यूमन है, है ना, इंसान है, और एक आधे घंटे 45 मिनट में पूरा इकट्ठे फैक्ट देना क्या नहीं होता, सम, आ, मतलब बोलना चाहिए यहाँ पर संभव नहीं है। लेकिन टीचर आपको कहानी जरूर बता देता है, लेकिन कभी-कभी क्योंकि फैक्ट है, टीचर के दिमाग से फैक्ट स्किप हो जाते हैं, तो वो रहे कुछ जो फैक्ट होते हैं वो लूसेंट से कवर हो जाते हैं। ऐसे करके ये सहायक पुस्तिका के तौर पर तो सरकारी जॉब की गीता है। अब प्रश्न ये उठता है कि जो बच्चे के बेसिक क्लियर है, जो already history, geography, polity, economics, पर्यावरण, पारिस्थितिकी, इन सब के बारे में बेसिक जानता है, अब वो लूसेंट कैसे पढ़े? तो अब उस बच्चे के लिए मैं बोलूंगी बिल्कुल सही बोला आपने, आप लूसेंट पढ़िए और लूसेंट के बिना अब आपका एग्जाम नहीं निकल सकता। हमारे मास्टर ने एक बार जब हम पढ़ रहे थे तो हमने एनसीईआरटी पढ़ा था, ठीक है, यूपीएससी की तैयारी करने वाला कोई होगा तो वो लूसेंट नहीं पढ़ता, और एमपीपीएससी में स्विच होते हो तब भी नहीं पढ़ता, जो अगर आप अच्छा खासा तैयारी कर रहे हो तो। आप एम लक्ष्मीकांत पढ़ते हो, वैसे पढ़ना चाहिए, बहुत अच्छी बुक है। आप माजिद हुसैन पढ़ते हो, आप महेश बर्णवाल पढ़ते हो, फिर आप हिस्ट्री की तीन बुक लेकर आते हो, एंशियंट की अलग, मिडाइवल की अलग, ठीक है, आधुनिक की अलग, और फिर अगर वर्ल्ड हिस्ट्री तो पहले थी जब हमने पढ़ा था, तो वर्ल्ड हिस्ट्री की भी एक और बुक, और रिविजन के लिए फिर इतनी मोटी यूनिक या फिर कुछ और। तो हमने ऐसे माथा फोड़ा, क्यों? क्योंकि तब ना यूट्यूब था ना कुछ, ना सही डायरेक्शन, और टीचर ने बोला कॉन्सेप्ट क्लियर करो, हालांकि वो सही था, लेकिन प्लीज एक बार को ये बोल देता कि बेटा एमपीपीएससी का एग्जाम है, बेसिक क्लियर करा, बिल्कुल सही है, क्योंकि मेंस नहीं रुकेगा, बेसिक क्लियर है तो। लेकिन प्रीलिम्स निकालने के लिए लूसेंट को रिवीजन के तौर पर लेकर आओ, नहीं पता था तब, है ना। तो ये व्यक्ति लूसेंट के बिना एग्जाम पास नहीं कर पाएगा, टाइम लगेगा, पास तो किया जा सकता है लेकिन टाइम लगेगा, टाइम टेकिंग प्रोसेस होगी, क्योंकि चार बुक अलग अलग ली है, उसको पढ़ना बहुत टफ हो जाता है, ठीक है। लूसेंट जो होती है रिवीजन के लिए बहुत अच्छी बुक होती है। अब ये बच्चा इसको पढ़े कैसे, ठीक है, अब ये मेन आ रहा है पढ़ने का तरीका। देखिए सपोज करिए आप इसको लूसेंट को पढ़ रहे हो और आपका बेसिक क्लियर है, तो सबसे पहले आप लूसेंट के पूरे टॉपिक देखोगे, और उस टॉपिक को देखोगे कि हमारे सिलेबस में कौन से टॉपिक हैं, क्योंकि हर एग्जाम का सिलेबस अलग होता है, उस सिलेबस के अकॉर्डिंगली पूरा लूसेंट जीएस पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती। तो आप केवल पहला वाला जो पेज मैंने दिखाया था उस पहले पेज पर टिक कर लीजिए कि कौन-कौन से टॉपिक हैं, फिर उन टॉपिक के पेजों को गिन लीजिए कि इतने पेज में इतने टॉपिक हैं। फिर अपने एग्जाम के दिन को गिन लीजिए कि मेरा एग्जाम इतने दिनों में है। तो अब आपको लूसेंट पढ़ने में आसानी होगी। आपने क्या किया, अभी डिटेल और बताऊंगी। एक टॉपिक पढ़ा, बेसिक आपके क्लियर है लूसेंट से, और लूसेंट ऑब्जेक्टिव उठाई और लूसेंट ऑब्जेक्टिव लगा ली। फिर अगला टॉपिक पढ़ा, फिर उसी टॉपिक की लूसेंट ऑब्जेक्टिव उठाई लगा ली। फिर अगला टॉपिक पढ़ा, फिर लूसेंट ऑब्जेक्टिव उठाई लगा ली। फिर अगला टॉपिक लूसेंट ऑब्जेक्टिव उठाई और लगा ली। तो मुश्किल से आपके यहाँ पर पहली रीडिंग करने में आपको एक महीना लगेगा, दूसरी रीडिंग करने में पंद्रह दिन और तीसरी रीडिंग सात दिन में कंप्लीट। तो एक महीने में आपका पूरा जीएस हो जाता है और वो भी तीन बार। तो चलिए इसको विस्तृत रूप से समझते हैं कि लूसेंट के फायदे क्या हैं और पढ़ना कैसे है। तो सबसे पहले पढ़ने से पहले बोलना, मैडम बता तो दो कि क्या फायदा है, है ना। अगर आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर है, आप पता है क्या होता है लूसेंट को क्यों सरकारी जॉब की या जीएस की गीता कहा है या हमारी गीता, क्योंकि जितने महत्वपूर्ण फैक्ट होते हैं ना बेटा, ऐसी बनाई गई है ये लूसेंट कि एक ही जगह पूरे महत्वपूर्ण फैक्ट जो हैं वो दे दिए गए हैं। लूसेंट बढ़ाने वाले ने क्या किया है, जो जो एग्जाम में आते जाते हैं हर साल ये अपडेट होती है, तो जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, जो फैक्ट आ सकते हैं, संभावित फैक्ट हैं, वो पूरे का संकलन एक साथ मिलता है। दूसरा, इससे आपके समय की बचत बहुत ज्यादा हो जाती है। मैंने आपको बताया कि एक टॉपिक के लिए आपको इतनी सारी बुक्स पढ़ना है, अब वो पूरे टॉपिक आपको दिए हैं, लेकिन कहानी आपकी कहीं और से क्लियर हो गई है। अब वो कहानी क्लियर करने के लिए आप बुक पढ़ लो या टीचर की मदद ले लो, है ना, दोनों में से कहानी क्लियर करी जा सकती है, ठीक है। और भटकाव से बच जाओगे। जब आप पूरी बुकलेट पढ़ते हो तो ये होता है कि उसमें और भी कहानी लिखी होती है, फिर बॉक्स बना होता है, फिर उसमें रोचक तथ्य लिखे होते हैं और बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कॉन्सेप्ट बनाने के लिए इंपॉर्टेंट होती है। तो कॉन्सेप्ट तो आपके पहले ही बच-, बन गया, तो आप उसको फालतू में क्यों पढ़ना कि क्या रोचक तत्व है और ये है वो है करके। तो आपके पूरे जो भटकाव होते हैं उससे वो बच जाता है और रिवीजन करने में सबसे आसानी होती है, ठीक है। भटकाव से बचाव होने से रिवीजन बहुत तीव्र गति से होता है, तो आप इसको रिवीजन बुकलेट कह सकते हैं, बहुत तेज गति से। अब हर एग्जाम में प्रश्न आते हैं, अगर आप दुनिया का कोई भी एग्जाम, है ना, भारत में हो रहा है वाला देखना, ठीक है, अगर देख लो यूपीएससी देख लो, यूपीएससी में भी लूसेंट से प्रश्न बैठते हैं, लेकिन यूपीएससी एक अलग लेवल का हो जाता है, उसमें कॉन्सेप्ट ज्यादा आते हैं। फैक्ट तो आप इससे क्लियर कर दोगे, लेकिन कॉन्सेप्ट के लिए आपको जो, अ, बेसिक बुक होती है वो पढ़ना पड़ेगा। लूसेंट में कॉन्सेप्ट नहीं होते, कम होते हैं। दूसरा, एमपीपीएससी के लिए तो अभी मैं बता ही रही हूँ, चाहे एमपीएसआई हो, कांस्टेबल हो या कोई भी वनडे एग्जाम हो, पूरे एग्जाम को एक बुक कवर करने की ताकत रखती है।
अब अगर जो बच्चा एमपीपीएससी का है, जैसे उदाहरण के लिए कैसे पूरे एग्जाम के लिए पढ़ना है मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि मैं एमपीपीएससी मेंस की अध्यापिका हूँ, प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी मैं करवा रही हूँ। मैंने आपको क्या बोला, आप लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर को देखें। लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर को देखने से आप ये पाएंगे, क्या पाएंगे, जल, जल्दी से देखते हैं। आप पाएंगे कि यार लूसेंट जो है हर टॉपिक हमारे एग्जाम में पूछने वाला नहीं है लूसेंट। सबसे पहले एमपीपीएससी के विद्यार्थी के लिए अगर आप लूसेंट में देखें तो शुरू से चालू करते हैं, है ना, और जो विद्यार्थी है शुरू से नहीं, चलो लास्ट से चालू करते हैं। सबसे क्रीम टॉपिक है लूसेंट का, जिसे आपको रोज सुबह शाम डोज के रूप में लेना है। अब आप निर्धारित कर लो कि ये डोज आपका सुबह का होगा कि शाम का, आपको डेली विविध पढ़ना है। पहला काम एमपीपीएससी या किसी भी एग्जाम में ये काम आता है, लेकिन मैं एक एग्जाम के उदाहरण के तौर पे बोल रही हूँ क्योंकि मैंने देखा है एमपीपीएससी में विविध से बहुत प्रश्न आते हैं, है ना। लूसेंट ऑब्जेक्टिव अगर आप लगाओ और विविध ये लगाओ, ठीक है, तो आपका काम विविध आधे से ज्यादा क्वेश्चन का हो जाता है, ठीक है। अब कैसे पता मैडम, क्या पता, तो भैया एमपीपीएससी के साथ अच्छी खासी दोस्ती है और यही पैटर्न लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करने करके ही हमने रुद्राणी सीरीज बनाई है। तो अगर आपको ये लगता है कि मैडम कैसे प्रश्न आते हैं एमपीपीएससी में ये जानना है, तो मैं आपको बता दूं कि हमारी जो रुद्राणी सीरीज है, इस रुद्राणी सीरीज में हम एमपीपीएससी ऑब्जेक्टिव ही लगा रहे हैं। एमपीपीएससी के हर यूनिट के ऑब्जेक्टिव लगा रहे हैं। आयोग कैसे प्रश्न पूछता है वहां पर मैं बताती हूं। अगर आपने रुद्राणी सीरीज 9 से 10 ज्वाइन नहीं करी है, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, यूट्यूब पर आप ज्वाइन कर सकते हो। और इसी गुणवत्ता को ध्यान में रखते हुए हमने सिविल सर्विसेज प्रारंभिक परीक्षा के लिए रुद्राणी 1.1 ज्वाइन, अ, मतलब लॉन्च किया है। इसमें आपको 599 चार्ज देना होगा और रुद्राणी 1.1 स्पेशली फॉर सिविल सर्विसेज, जिससे आप डिप्टी कलेक्टर डीएसपी बनते हो या प्रशासनिक सेवा के पदों पर जाते हो। रुद्राणी 1.2 जो है, इसमें भी हमने गुणवत्ता का ध्यान रखा है, जो civil services plus forest services की तैयारी करवाती है। फॉरेस्ट सर्विसेज में जीएस के साथ साथ अगर आप देखें तो सीसेट का बड़ा महत्वपूर्ण रोल अदा होता है और सीसेट में हिंदी जो है पिछले कुछ सालों में बहुत ज्यादा पूछ रहा है। हिंदी जो है बहुत ज्यादा पूछ रहा है ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में। 40 से 60 क्वेश्चन का वेरिएशन जो आ जाता है हिंदी का आता है, बिल्कुल सही सुना। बाकी 40 क्वेश्चन अलग, 50% से अब अब सीसेट जो है वो कहीं ना कहीं हिंदी से आता है। और हिंदी के लिए तो एमपीपीएससी मेंस में मैं आपको इतना मास्टर बना दूंगी, ठीक है, कि आप डिप्टी कलेक्टर डीएसपी बन जाओ।
मैं आपको हिंदी का विद्वान तो नहीं बना पाऊंगी क्योंकि हिंदी विद्वान मैं खुद नहीं हूँ और इतना ज्ञान मेरे पास नहीं है, लेकिन इतना अनुभव है कि मैंने मेरे बच्चों को सिलेक्शन करवाया है। अकेले हिंदी से तो नहीं होगा, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है हिंदी, है ना, टॉप रैंक दिलाने में इतना जरूर अनुभव है, इतना मैं कॉन्फिडेंस के साथ बोल सकती हूँ, कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि मैं अगर ये बात बोलूँ तो। लेकिन ये बात बोल दो कि मैं आपको बिल्कुल अब ब्रह्मा बना दूंगी हिंदी का, तो ये मैं नहीं कर सकती, इतना मेरे पास कैलिबर नहीं है। Paper number five, paper number six, paper five और सिक्स का फुल कोर्स Ruchi Dharman Pathshala में अवेलेबल है, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपने ये पूरी डिटेल हिंदी पढ़ ली तो एमपीपीएससी मेंस आपका कोई नहीं रोक सकता। इसके अलावा एमपीएसआई या वनडे एग्जाम की जितनी भी हिंदी है ये भी Ruchi Dharman Pathshala के द्वारा कवर करवाई जा रही है। अगर आप Ruchi Dharman Pathshala के सौ विद्यार्थियों में शामिल होते हैं जो सब इंस्पेक्टर का एग्जाम अभी आने वाला है आगामी परीक्षा में, तो आपको चार सौ निन्यानवे में मात्र पूरी संपूर्ण हिंदी व्याकरण मिलेगी। पिज्जा भी नहीं आता अगर इसको खाने जाओगे तो, ठीक है। तो इसका लाभ ले लीजिए क्योंकि ऑफर सीमित समय के लिए है। अगर मैं बात करूं अब, तो मैं आपको ये कह रही थी कि एमपीपीएससी में लूसेंट पढ़ना कैसे है। तो सबसे पहली बात, पूरी लूसेंट नहीं पढ़ना है आपको। क्यों नहीं पढ़ना है मैडम? जैसे कि मैंने आपको बताया कि पूरी लूसेंट इसलिए नहीं पढ़ना है, आपके पास जैसे सपोज करो एमपीपीएससी का सिलेबस अपने सामने निकालो, सबसे पहले आपको विविध पढ़ना है, जैसा कि मैंने बताया ये पूरे सिलेबस का निचोड़ है, ये एमपीपीएससी के सिलेबस में कहीं नहीं लिखा, लेकिन सारे सिलेबस में आता है, ये पढ़ना है। ये पढ़ा आपने। फिर उसके बाद अगर आप हिस्ट्री देखो तो आपको सबसे ज्यादा जोर देना है प्राचीन इतिहास में, फिर मिडाइवल में और आधुनिक में। आधुनिक में इतना जाओगे आप बस केवल। फिर उसके बाद आपकी आधी आधी लूसेंट के बाद आप यहाँ आते हो तो विश्व भूगोल के सॉरी विश्व इतिहास के सामने आपको लगा देना है कट, क्योंकि ये एमपीपीएससी, ठीक है, तो ये आपको पढ़ना ही नहीं है, जबरदस्ती इधर क्यों मेहनत करो। अब भूगोल जब आप जाओगे तो भूगोल में देखो आप यहाँ पर ब्रह्मांड, सौरमंडल, पृथ्वी की संरचना और जो विश्व भूगोल है ये हमारे सिलेबस में कहीं नहीं लिखा है, लेकिन विश्व भूगोल के अप्रत्यक्ष या पृथ्वी की संरचना या जलवायु से रिलेटेड अगर भारत की भी पढ़ो और राष्ट्रीय भी पढ़ो, सॉरी अंतर्राष्ट्रीय भी या वैश्विक लेवल पर देखो, क्योंकि भारत की जलवायु अकेले भारत के पेड़ पौधे और भारत की सागरी महासागरी जलधाराओं पर डिपेंड नहीं करती, उसका पूरा प्रत्यक्षतः प्रभाव पड़ता है। अगर आप पढ़ते हो पूरा आईसीटी जेड, अल्लीनो, लालिनो, और कहीं ना कहीं ये विश्व भूगोल से संबंधित है, तो आप केवल उन्हीं पोर्शन को विश्व भूगोल में पढ़ें। मैं बताऊंगी कैसे पढ़ना है अगर कभी टाइम रहा तो। अगेन लूसेंट विस्तृत तरीके से पढ़ने की एक हम क्लास ले लेंगे, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं बता दूंगी।
लेकिन अभी बताती हूँ कि जैसे आपको विश्व की नदियाँ नहीं पढ़ना है, कोई काम का, काम का नहीं, नदियों के किनारे विश्व के शहर कोई काम का नहीं, विश्व के जलप्रपात कोई काम का नहीं, ये छोड़ दो। लेकिन पृथ्वी की आंतरिक संरचना काम का है, ठीक है। सौरमंडल, ब्रह्मांड ये भी कोई काम का नहीं, कहीं नहीं लिखा। लेकिन अब जलवायु जब आता है तो आपको वो पढ़ना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उससे आपको अल्लीनो लालिनो जो आपके सिलेबस में हाईलाइटेड है वो समझ नहीं आएगा अगर आपने वो नहीं पढ़ा तो, है ना। तो ये चीज आपको, या भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक अगर आप पढ़ोगे तो वो आपको बिना पढ़े समझ नहीं आएगा। तो आपको केवल उतने टॉपिक पढ़ना है जो आपके लिए जरूरी है, और एक बार मैपिंग तो देखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज मैं आपको बताऊँगी बाद में। तो ये यहाँ पर आपको केवल प्रीलिम्स के लिए टेबल टेबल पढ़ लेना है जो आपसे संबंधित है, उसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना है। छोड़ भी दोगे तो भी चल जाएगा, क्योंकि एक दो प्रश्न के लिए तुम पूरा आधा पूरा लूसेंट पढ़ो वाजिब नहीं है। तो मैं तो बोलती हूँ यहाँ से लेकर यहाँ तक सब छोड़ दो, रिस्क लो, क्योंकि आपकी कॉपी में तो बाकी चीज आपके मास्टर ने पढ़ाया ही ना, छोड़ दो पूरी लूसेंट। अब आ जाओ कहाँ पर, भारत के भूगोल में। तो एक टॉपिक प्राचीन इतिहास, दूसरा टॉपिक मध्यकालीन इतिहास, तीसरा आधुनिक, चौथा भारत का भूगोल, पांचवा पर्यावरण पारिस्थितिकी है सिलेबस में पढ़ना है, भारतीय अर्थव्यवस्था पढ़ना है, लेकिन भारतीय अर्थव्यवस्था में प्रीलिम्स में केवल कुछ ही चीजें काम की है, वो काम वो काम की चीजें पढ़ना है, फिर नहीं पढ़ना। भारत का संविधान पूरा पढ़ना है, कला संस्कृति भारत की पढ़ना है, भौतिक भूगोल पढ़ना है, याद रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ से सारी चीजें आपको पढ़ना है, ठीक है। तो इतनी चीजें आपको नहीं पढ़ना, और इनमें भी कुछ कुछ चीजें होती हैं जो हमारी, अगर आपने देखा होगा, वास्तविक मछलियां क्या है, अवास्तविक मछलियां क्या है, या जीव विज्ञान की ऐसी कई सारी शाखाएँ हैं जो हमारे सिलेबस में नहीं है और लूसेंट में दी हुई। तो हमको उन सबको सबसे पहले डिकोड करना है, है ना। और पूरी लूसेंट को डिकोड कर लिया आपने, और अब देखा कि मेरे पास कितने दिन है। सपोज करो आपके पास 35 दिन बचे हैं, 35 टॉपिक है, तो एक दिन में एक टॉपिक पढ़ना पड़ेगा। लेकिन इनमें से कुछ टॉपिक ऐसे होंगे या कुछ सब्जेक्ट ऐसे होंगे जो आपके अच्छे हैं, तो उनको आपको कम दिनों में कवर करना होगा। कुछ ऐसे होंगे जो वीक है, उनको ज्यादा दिनों में कवर करना होगा। तो पहली प्रोसेस आपको ये डिकोड करना होगा। दूसरी बात, सिलेबस के हिसाब से आप अपने पेज बांट लें और दिन का कॉम्बिनेशन बना लें जो मैंने आपको बताया, और तीन स्टेप मेथड लगाकर उसको पढ़ना है। तीन स्टेप मेथड क्या होती है, ये कोई भी व्यक्ति अप्लाई कर सकता है, ये लूसेंट पढ़ने का रामबाण तरीका है, ठीक है। पढ़कर भी एक आध बार टाइम रहा तो एक और वीडियो बना दूँगी मैं इसमें, या हम इसको पढ़ लेंगे। सबसे पहले सिलेबस और लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर को निकालकर आपने पढ़ चुका है, ऐसा मैंने मान लिया इतने लंबी कहानी में। फिर आपको अब लूसेंट को तीन बार पढ़ना है, क्योंकि लूसेंट वो पुराण है जो याद नहीं होती। पहली बार में अगर आप लूसेंट को पढ़ रहे हो तो केवल रीडिंग करो और पेंसिल से इंपॉर्टेंट फैक्ट लगा लो जो आपको कुछ नए नए मिल रहे हैं, ठीक है। और जो टॉपिक केवल सिलेबस में है उन्हीं को पढ़ना है, बाकी पूरी लूसेंट खाली रहने देना, नहीं तो रिवीजन में बड़ी दिक्कत जाएगी।
पूरी लूसेंट खाली रहने दो, क्योंकि आपको वो छोड़ते बहुत जल्दी बनेगा। एक दिन में नहीं, चार घंटे में लूसेंट रिवाइज की जा सकती है ना, अगर ये खाली रह गई तो। फिर उसके बाद सेकंड स्टेप में आपने एक बार पूरी लूसेंट जो आपके सिलेबस में रीडिंग कर ली, सेकेंड स्टेप में आपको उसको घोटना है या रटना है, फैक्ट को रटना है तीन तीन चार चार बार पढ़ के। हाँ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति इतने में हुई, इतने में हुई, या यहाँ से यहाँ से चालू हुई और इसके क्रांतिकारी ये थे और ये थे, इसका कारण ये था, ठीक है, इसका प्रतीक ये था, रट लो, पूरा रट लिया। और लूसेंट में जो रेड कलर से लिखे हैं वो इंपॉर्टेंट फैक्ट है, और आपको जो इंपॉर्टेंट फैक्ट दिख रहे हैं लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर से आपने देखा, ठीक है, और आप इतना एनालिसिस कर चुके हो कि ये फैक्ट इंपॉर्टेंट है, उन सबको रेड लाइन से, रेड पेन से अंडरलाइन। सेकेंड रीडिंग में आपने ऑलमोस्ट सारी चीजें याद कर ली। थर्ड रीडिंग में क्या हो रहा है कि आप रिवीजन कर रहे हो, हाथ रख रख के पढ़ रहे हो, ठीक है, और अब एमसीक्यू सॉल्व कर रहे हो। एक टॉपिक पढ़ा, एमसीक्यू सॉल्व किया। एमसीक्यू की जो आपकी बुक है वो कुछ इस तरीके की आपको दिखाएगी। लूसेंट ऑब्जेक्टिव हरी कलर की आती है, इतनी मोटी कलर की बुक है, और जो जो लूसेंट के टॉपिक है उसके हिसाब से यहाँ ऑब्जेक्टिव पैटर्न में दिया है। इसको भी आपको टिक नहीं करना है, जो टॉपिक आपने पढ़ा उसके नीचे चार ऑब्जेक्टिव देखे और फिर उसके बाद आंसर ढूंढा, फिर ऑब्जेक्टिव में हाथ रखा, फिर आंसर ढूंढा। अब ये हो गया आपके साथ कि आप ऑब्जेक्टिव भूल गए, ठीक है, तो जो आप भूले केवल उसको हाईलाइट करना है, क्योंकि इंपॉर्टेंट फैक्ट में ऑलरेडी रेड पेन से ये कलर है। अब आप जो भूले वो हाईलाइट करना है। अब आपकी कॉपी पूरी लूसेंट तैयार है, अब आपको कुछ भी नहीं करना, पूरी लूसेंट डिकोड हो चुकी है, केवल उसको revise revision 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 करना है। रिवीजन करने के बाद में ऑब्जेक्टिव लगाना है, रिवीजन ऑब्जेक्टिव, टॉपिक पढ़ा ऑब्जेक्टिव, टॉपिक पढ़ा ऑब्जेक्टिव, टॉपिक टॉपिक पढ़ा ऑब्जेक्टिव, केवल इस तरीके से लूसेंट पढ़ना है आपको। और मैं एक बात और बता दूं, अगर आप ये कर पाओ तो एक और तरीका होता है लूसेंट पढ़ने का। लूसेंट में एक दिक्कत आती है कि एक टॉपिक सबसे ऊपर दिया है, मतलब एक उसी टॉपिक का एक पोर्शन सबसे ऊपर दिया है, एक लास्ट में दिया है। तो अगर आप ये कर पाओ कि अगर एक टॉपिक से रिलेटेड लूसेंट में जितने फैक्ट दिए हैं उनको एक साथ कंबाइन कर लो रिवीजन के टाइम पे, है ना, तो वो और ज्यादा फास्ट हो जाती है लूसेंट पढ़ने की गति। और एक बात और बता दूं, लूसेंट पढ़ने का अगर सही तरीका आप में आ गया तो सीरियसली बिल्कुल सच कहा गया है कि रिवीजन के लिए बहुत अच्छी बुक है और इसे पढ़कर एग्जाम निकाला जा सकता है। जीएस के लिए केवल लूसेंट पढ़ लो, एमपी की एक अच्छी बुक पढ़ लो और एक करंट अफेयर की बुक के साथ में केवल संचार प्रौद्योगिकी वाला टॉपिक एक्स्ट्रा पढ़ लो, आपका पेपर निकल जाएगा।
केवल चार बुक्स। एमपीपीएससी प्रीलिम्स की बात कर रही हूँ, मेंस नहीं। एक काम और करना, खैर लूसेंट प्री और मेंस को आ, कैसे कंबाइन करके पढ़ें, या क्या मेंस के लिए जरूरी है लूसेंट पढ़ना, मेंस के लिए किस तरीके से पढ़ें, क्या पढ़ें भी या ना पढ़ें, ये सारे प्रश्न अभी भी बहुत सारे हैं लूसेंट से रिलेटेड। और लूसेंट के बारे में जितनी बात करूँ, जितने पढ़ने के तरीके हैं या बहुत सारे ऐसे ट्रिक्स हैं जो अभी बाकी हैं, लेकिन वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए इजाज़त चाहती हूँ। अगर आपको ये लगता है कि ये जो तकनीक है आपके कुछ काम आई पढ़ने का तरीका, तो आप इसको पढ़िए, क्योंकि इसके बिना वास्तव में एग्ज़ाम नहीं निकाला जा सकता और इसके केवल इसके साथ भी एग्ज़ाम नहीं निकाला जा सकता अगर वो मेंस वाला एग्ज़ाम हुआ तो, क्योंकि मेंस में लूसेंट उतना काम नहीं आती है ना। अब कैसे नहीं आती तो उसके लिए नेक्स्ट वीडियो का करें इंतजार। तब तक के लिए धन्यवाद। ये थी मेरे तरफ से सलाह। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये आपके कुछ काम आएगी तो इससे बेहतर मेरे लिए कुछ नहीं हो सकता। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर।